हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल current study पर स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे Digital Electronics के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि थर्ड चैप्टर के अंतर्गत है, LCD liquid crystal display। इस टॉपिक के अंतर्गत आपको डिटेल में आज बताने वाले हैं कि आपका LCD कैसे वर्किंग करता है, कैसे बनता है और इसके एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। उससे पहले आपको बता दूं कि Digital Electronics के आपको इससे जस्ट पहले आपको LED एक टाइप light_emitting_diode बताया गया था जो कि फॉरवर्ड बायस में कार्य करता है। सारी चीज़ें आपको डिस्कस की गई हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। अप्लाइड मैथमेटिक्स 3 का भी देख सकते हैं, EIM electrical instrument and measurement का आप टॉपिक देख सकते हैं, साथ में Digital Electronics सभी का आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। अगर आपने अभी तक TELEGRAM CHANNEL को नहीं join किया, अगर आपको कोई नोटिफिकेशन नहीं मिलता तो आप टेलीग्राम सिंपल ज्वाइन करिए। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। अगर वो लिंक नहीं कार्य करता तो आप सिंपली जाइए, आप टेलीग्राम पर सर्च करिए Current study. चैनल का नेम ध्यान दीजिए, चैनल का नेम ही है, बस आपको करंट और स्टडी के बीच स्पेस बिल्कुल नहीं रखना है, दोनों को एक साथ सर्च करके उसको ज्वाइन रखिए, जिससे मैं कोई वीडियो कोई अपडेट दूँ तो तुरंत आपको वहाँ पर मिल जाएगा। आज बात करते हैं liquid crystal display की। इसमें जितने भी पॉइंट यहाँ पर मेंशन है ये सभी इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से वीडियो को देखिए और सुनिएगा। दोस्त, पहला पॉइंट है यहाँ पर LCD में LED की अपेक्षा पावर लॉस कम होता है। जो आपका LED light_emitting_diode होता है उसकी अपेक्षा LCD में पावर लॉस कम होता है, अतः LCD को उस स्थान पर प्रयोग किया जा सकता है जहां पर पावर लॉस की समस्या हो। एग्जाम्पल के तौर पर कैलकुलेटर या फिर डिजिटल घड़ियां, अर्थात जो कैलकुलेटर आप यूज करते हैं, जो आप डिजिटल घड़ी जो आप हाथ में पहनते हैं, डिजिटल जो आपकी वॉच होती है उसमें आप LCD का यूज करते हैं। ओके, तो ये दो चीज़ में चूंकि ये पावर लॉस इसमें क्या होता है, कम होता है, किसकी तुलना में, LED light_emitting_diode की तुलना में। नेक्स्ट पॉइंट, LCD तीव्र लाइट में और अधिक चमकते हैं, जबकि LED तीव्र प्रकाश में आसानी से दिखाई नहीं देते। इसका मेन पॉइंट ये है दोस्त कि जब आप किसी प्रकाश में LED को वहाँ पर ले जाते हैं तो LED आपको LED का प्रकाश नहीं दिखाई देता है या कम हो जाता है। लेकिन वहीं पर अगर LCD की बात करें तो LCD को आप प्रकाश में ले जाएंगे तो उसकी जो ब्राइटनेस होगी वो और अधिक बढ़ जाएगी, अर्थात लाइट और क्या हो जाती है, ब्राइट हो जाती है। किसमें, LCD में। नेक्स्ट पॉइंट, LCD का जो जीवन काल होता है बोले तो आपका लाइफ टाइम, ये आपका कम होता है किसकी, LED की अपेक्षा में, अर्थात light_emitting_diode जो LED है उसका ज़्यादा होता है, LCD का कम होता है। इन्हें सर्किट में प्रयोग करना कठिन होता है। अगर किसी सर्किट में इन्हें यूज करना है, जैसे कि पता है कि इलेक्ट्रॉनिक्स के अंतर्गत जो सर्किट बनाए जाते हैं, जितने भी आपके इंस्ट्रूमेंट होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के अंतर्गत, उसमें जो सर्किट होता है उस सर्किट में इसको यूज करना थोड़ा मुश्किल होता है, किसको, LCD को। नेक्स्ट पॉइंट दोस्त यहाँ पर है आपका LCD AC voltage पर प्रचालित होती है, अर्थात ऑपरेट किस पर चलती जो है वो LCD AC voltage पर प्रचालित होती है, जिसकी आवृत्ति आपकी 30 से 1000 हर्ट्ज। आप देख सकते हैं 30 से आपको 1000 हर्ट्ज अर्थात 1 किलो हर्ट्ज के मध्य होती है। तो इसकी अगर हम फ्रिक्वेंसी आवृत्ति की बात करें तो 30 से 1000 हर्ट्ज, इस इस चीज़ों को छोटे छोटे जो डाटा रहते हैं इनको आप याद रखें, जिससे आगे आपको काम आएंगे। ये छोटा सा डाटा है लेकिन आप याद रखें कि आपका जो LCD होता है ये एसी वोल्टेज पे तो काम करता है, लेकिन जो इसकी आवृत्ति फ्रिक्वेंसी होती है वो 30 हर्ट्ज से 1000 हर्ट्ज के मध्य होती है। नेक्स्ट पॉइंट, LCD दो प्रकार की होती है। कितने? टू टाइप्स की। liquid crystal display जो होते हैं आपके टू टाइप के होते हैं। पहला आपका दोस्त होता है आपका dynamic scattering type, dynamic scattering type. Next आपका क्या होता है? Field effect type. तो यहाँ पर आपके दो होते हैं, कितने? दो। एक आपका होता है डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप और दूसरा आपका होता है फील्ड इफेक्ट टाइप। तो हम यहाँ पर एक पॉइंट की तरफ चलते हैं। डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप की बात करें तो डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप LCD जो होता है, इस टाइप के LCD टू टाइप के होते हैं। फर्स्ट टाइप की अगर हम बात करें तो इस प्रकार के जो LCD होते हैं इसमें दो ग्लास सीटों के मध्य में द्रव क्रिस्टल की एक परत होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपकी जो इस प्रकार से बाहर की सिरे पर आपका ग्लास होगा, ठीक है, और बीच में आपका क्या होता है, इसके बीच में जो फिलअप होगा वो आपका एक द्रव क्रिस्टल भरा होता है। तो आपके ऊपर और नीचे, ठीक है, दो ग्लास सीट के मध्य ही आप क्रिस्टल को भरते हैं, ठीक है। कौन होता है? द्रव क्रिस्टल। तो द्रव क्रिस्टल की एक परत रहती है किसमें? डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप LCD में। तो पहला पॉइंट ये हुआ कि आपका जो LCD होता है वो टू टाइप के होते हैं, एक आपका डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप और दूसरा आपका फील्ड इफेक्ट टाइप। तो डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप में क्या होता है कि दो आपके ग्लास होते हैं, ठीक है, और इस ग्लास के दोनों के बीच में आपका जो क्रिस्टल भरा रहता है वो आपका क्या होता है, यहाँ पर द्रव क्रिस्टल फिलअप होते हैं, वो पॉइंट है। नेक्स्ट दोस्त आपका ये है कि द्रव सीटों में अंदर की तरफ ट्रांसपेरेंट कंडक्टिंग कोटिंग की जाती है जो इलेक्ट्रोड का काम करते हैं। मैं आपको दिखाई देता हूं, चीजों को आप समझ लीजिए। यहां पर आप देख सकते हैं, देखिए ये आपका ग्लास सीट है, जो आप ऊपर ये जो देख रहे हैं ये ग्लास सीट है, ये आपका क्या है, ग्लास सीट है। और इसके जस्ट आप यहां पर देख रहे हैं, ये आप जो पॉइंट देख रहे हैं, ये छोटे छोटे जो पॉइंट आप देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं, ये क्या है, इलेक्ट्रोड का कार्य कर रहे हैं। ये क्या चीज है, वही चीज आपसे यहां पर बताया गया। ये क्या चीज है कि ग्लास सीटों, ग्लास सीटों के अंदर की तरफ ट्रांसपेरेंट, मतलब कि उसके आर पार देखा जा सकता है, कोई मतलब जो क्रिस्टल रहेगा वो आसानी से आर पार देखा जा सकता है। तो ट्रांसपेरेंट कंडक्टिंग कोटिंग की जाती है जो कि एक इलेक्ट्रोड का कार्य करते हैं। ओके, डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप की बात करें, ये पहले पॉइंट में ही चल रहे हैं। डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप जो आपके LCD होते हैं, इसमें प्रयुक्त होने वाला द्रव क्रिस्टल पदार्थ ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो द्रव अवस्था में होने पर प्रकाशीय गुण प्रदर्शित करता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो आपका क्रिस्टल आप यूज कर रहे हैं, जो क्रिस्टल आप यूज कर रहे हैं, जो पदार्थ है, वह द्रव क्रिस्टल पदार्थ एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो आपका अगर लिक्विड है अर्थात द्रव कंडीशन में है, द्रव सिचुएशन में है, वो अगर द्रव की स्टेट में है तो उस कंडीशन में वो क्या करेगा, प्रकाशीय गुण प्रदर्शित करता है। ओके, लाइट क्या उसके अंदर प्रॉपर्टी उस कंडीशन में होती है। नेक्स्ट पॉइंट, जब सेल के टर्मिनल पर विद्युत वाहक बल आप मतलब कनेक्ट करते हैं, यहाँ पर जैसे ही आप अप्लाई करते हैं, सप्लाई देते हैं उस पर टर्मिनल पर, तो ईएमएफ क्या होता है वहां पर जनरेट होता है। तो ईएमएफ जैसे ही प्रयुक्त होता है तो विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से उत्पन्न परमाणुवीय स्कैटरिंग के कारण प्रकाश सभी दिशाओं में स्कैटर, स्कैटरिंग का मतलब होता है बिखराव। तो जैसे ही आप वहां पर सप्लाई देते हैं, जैसे ही सप्लाई देते हैं तो विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से जो उत्पन्न होता है परमाणुवीय बिखराव जो होता है, उनके कारण प्रकाश सभी दिशाओं में क्या हो जाते हैं, बिखर जाते हैं और इस प्रकार LCD सेल चमकने लगता है और यह प्रक्रिया डायनेमिक स्कैटरिंग कहलाती है। डायनेमिक स्कैटरिंग क्या होता है दोस्त कि जब आप सप्लाई देते हैं अर्थात ईएमएफ को जैसे ही कनेक्ट वहां पर टर्मिनल में लगाते हैं तो ईएमएफ प्राप्त होता है और ईएमएफ जैसे ही प्रयुक्त होता है वो विद्युत क्षेत्र के प्रभाव जो आपका होता है उसके कारण परमाणुवीय स्कैटरिंग के कारण सभी दिशाओं में आपका प्रकाश बिखर जाता है और LCD सेल चमकने लगता है। इसी प्रक्रिया को डायनेमिक स्कैटरिंग कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, अगर हम फील्ड इफेक्ट टाइप की बात करें, दो टाइप का आपका था, पहला हमने बात किया दोस्त डायनेमिक, दूसरा है फील्ड इफेक्ट टाइप। तो फील्ड की बात करें तो फील्ड इफेक्ट टाइप की सेल की संरचना डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप से जटिल होती है। तो आपका जो सेकंड है फील्ड इफेक्ट टाइप, इसकी जो आपका मतलब संरचना है वो किसकी, डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप की अपेक्षा थोड़ा जटिल होती है। नेक्स्ट, फील्ड इफेक्ट डिस्प्ले में डायनेमिक स्कैटरिंग डिस्प्ले की अपेक्षा इसमें पावर लॉस कम होता है तथा इसका प्रचालन वोल्टेज भी कम होता है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि जो आपका second field effect type LCD है उसमें आपका जो पावर लॉस होगा वो डायनेमिक स्कैटरिंग की अपेक्षा भी कम होगा। पहला पॉइंट, LCD में ध्यान दीजिए, LCD में LCD में LED की तुलना में क्या होता है, LED की तुलना में पावर लॉस क्या होता है, इसमें आपका कम होता है पावर लॉस और इसमें क्या होता है ज़्यादा होता है, दोनों के कंपैरिजन में। LCD में कम होता है पावर लॉस, LED में ज़्यादा होता है। और LED के अंतर्गत आपके LED टू टाइप के होते हैं, एक आपका डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप LCD और दूसरा आपका क्या होता है फील्ड इफेक्ट टाइप LCD। तो जो फील्ड इफेक्ट टाइप LCD होता है इसमें क्या होता है, वो आपका field effect type dynamic scattering type की अपेक्षा कम पावर लॉस करता है। मतलब ये आपका पहले LCD इसकी अपेक्षा कम पावर लॉस हुआ LED की तुलना में, और फिर इस LCD के अंतर्गत जो दो आपके हुए, एक आपका डायनेमिक और एक आपका फील्ड, इनमें दोनों में कौन सबसे कम पावर लॉस करता है, वो आपका करता है फील्ड इफेक्ट टाइप LCD। तो सबसे बेटर कौन हुआ, फील्ड इफेक्ट टाइप LCD।
तो यहाँ पर फील्ड इफेक्ट डिस्प्ले में डायनेमिक स्कैटरिंग डिस्प्ले की अपेक्षा पावर लॉस कम होता है और इसका जो प्रचालन वोल्टेज वो भी कम होता है, अर्थात इसके ऑपरेट करने का जो आपका वोल्टेज होता है वो भी कम हो। जैसे कि मान लीजिए एक से, ये आपका एक से दो वोल्ट पर अप्लाई कर देते हैं तो आपका हो जाता है, और वो आपका जो होता है फील्ड इफेक्ट के बाद आपका डायनेमिक स्कैटरिंग टाइप होता है वो दो वोल्ट से अधिक, मतलब तो उस वोल्टेज भी आपका ज़्यादा और ये कम वोल्टेज पर भी आपका क्या होता है, वर्क करने लगता है। यहाँ तो आपने देखा ही था दोस्त, ये आपका जो बना हुआ है ये liquid crystal display आप जो देख रहे हैं, यहाँ पर ऊपरी के सिरे पर आप यहाँ पर क्या है, ये ग्लास है, ये भी आपका ग्लास है, ठीक है। बीच में आपका क्या भरा हुआ क्रिस्टल, लेकिन उसके ऊपर जो ये परत यहाँ पर और यहाँ पर परत लगी हुई है, ये परत ही ये इलेक्ट्रोड का कार्य कर रही है, ठीक है। चलिए, LCD का उपयोग उन सभी कार्यों के लिए किया जाता है जहां LED का उपयोग होता है। लिक्विड क्रिस्टल प्रकाश परावर्तक अथवा ट्रांसमीटर होते हैं, इसलिए बहुत कम विद्युत शक्ति व्यय करते हैं। यहाँ पर यह चीज़ कहा जा रहा है कि जो लिक्विड क्रिस्टल होता है, जो लिक्विड क्रिस्टल इसके अंतर्गत यूज किया जाता है वो प्रकाश परावर्तक होता है तथा ट्रांसमीटर, प्रकाश परावर्तक कहें अथवा ट्रांसमीटर होते हैं, इसलिए ये बहुत कम विद्युत शक्ति का व्यय करते हैं, ठीक है, मतलब पावर लॉस बहुत कम करते हैं। नेक्स्ट, LCD में जब दिष्ट धारा उपयोग किया जाता है तब इनका जीवन काल कम हो जाता है या कम होता है, इसलिए 500 हर्ट्ज से कम आवृत्ति की एसी सप्लाई पर प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर यह चीज़ मेंशन है कि जब भैया LCD में आप डीसी का उपयोग करते हैं तब उस कंडीशन में उसका जो आपका लाइफ टाइम होती है, जीवन काल होता है, वो कम हो जाता है, इसलिए इन्हें 500 हर्ट्ज से कम की फ्रिक्वेंसी की एसी सप्लाई का यूज करते हैं। चलिए अब LCD के हम यहाँ पर दो पॉइंट देख लेते हैं, इसके एडवांटेज क्या है, लाभ मतलब एडवांटेज। तो पहला यहाँ पर है कि LCD में शक्ति क्षय या फिर कहें शक्ति व्यय कम होता है। तो ये तो आपको पता है दोस्त, बार बार हमने बताया कि इसमें आपका पावर लॉस कम होता है, यहाँ पर आपका शक्ति व्यय कम होता है। LED की अपेक्षा LCD सस्ते होते हैं, एक सबसे इंपॉर्टेंट आपका इकोनॉमिकल भी देखा जाए तो यहाँ पर LCD जो होता है, LCD क्या होता है, ये आपका सस्ता होता है, और जो आपका ये क्या होता है, ये सस्ता होता है, और जो आपका LED होता है वो LCD की तुलना में क्या होता है, वो आपका महंगा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो पॉइंट, इसमें पावर लॉस भी कम होगा अर्थात शक्ति व्यय भी कम होगी, साथ में LED की तुलना में LCD सस्ते भी होते हैं। चलिए नेक्स्ट और लास्ट यहाँ पर पॉइंट हम दोष की तरफ चलेंगे, तो इसके डिसएडवांटेज क्या है, टर्न ऑन और टर्न ऑफ समय अधिक होता है, इसलिए ये युक्तियां प्रचालन में सुस्त होती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही आप ऑन करते हैं, ठीक है, मतलब स्विचिंग पीरियड जो है, स्विचिंग का टाइम जो होता है उसकी बात कर रहे हैं। जैसे ही आपने, जैसे कि आपने घर पर क्या होता है कि आपने अपने बटन को क्लिक किया और आपकी बल्ब को वहां पर क्या होना चाहिए, ग्लो हो जाना चाहिए, जल जाना चाहिए। लेकिन अगर आपको वो टाइम ले रहा है तो उसका क्या है, टाइम उसका ज़्यादा लग रहा है, तो वो एक प्रकार से सुस्त हुआ। तो वही चीज़ यहाँ पर कहा जा रहा है कि जब आप वो डिवाइस जो है आपका LCD है उसको जैसे ऑन करते हैं वो तुरंत टर्न ऑफ या फिर तुरंत ऑफ करते हैं तो तुरंत बंद नहीं होता, उसमें थोड़ा सा धीमा काम करता है। और LED में ऐसा नहीं होता, LED फास्ट स्विचिंग होता है, अर्थात जैसे ही आप क्लिक करेंगे तुरंत ऑन, जैसे ही आप बंद करेंगे तुरंत ऑफ, उसका आपका स्विचिंग पीरियड बहुत बेस्ट होता है। तो यहाँ पर आपका टाइम ऑन, टर्न ऑन और टर्न ऑफ समय अधिक होता है, इसलिए युक्तियाँ थोड़ा सा सुस्त होती हैं, ये इसका डिसएडवांटेज है। लास्ट पॉइंट ये है दोस्त कि डीसी सप्लाई पर प्रयोग करने पर ये शीघ्र खराब हो जाते, अतः एसी सप्लाई पर ही प्रयुक्त किया जाता है, अर्थात इन्हें डीसी सप्लाई में नहीं प्रयुक्त किया जाना चाहिए, अगर करेंगे तो आपका खराब हो जाएगा, इसका एसी सप्लाई में यूज कर सकते हैं। एक इसका डिसएडवांटेज ये भी है, चूंकि आपका दोनों में अगर यूज करते तो आपका बेस्ट होता, लेकिन इसे डीसी सप्लाई के लिए यूज नहीं करते हैं, केवल एसी सप्लाई के लिए यूज करते हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको चीज़ों को मैं बताया और आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। डिप्लोमा के छात्र हैं, पहली बार हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट बनाए रखें। धन्यवाद।